Hello friends, welcome to LK Academy. I am Akash Mehta. आज हम डिस्कस करेंगे करंट अफेयर्स दिसंबर फोर्थ वीक के। Let's start with the first news. हमारी पहली न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन के द्वारा 2022 ईयर के वर्ल्ड चैंपियंस अवार्ड अनाउंस किए गए हैं। हमने लास्ट वीक में एक अवार्ड किया था बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन के द्वारा player of the year award दिए गए थे, बराबर अलग अलग कैटेगरी के अंदर। उसी तरीके से इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन टेनिस को जो इंटरनेशनल लेवल पे जो रेगुलेट करता है इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन के द्वारा 2022 के जो अच्छा जो बेस्ट परफॉर्मिंग प्लेयर्स हैं उनको वर्ल्ड चैंपियन अवार्ड दिया गया, बराबर ना। तो वर्ल्ड चैंपियन मेल कैटेगरी के अंदर इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन के द्वारा किसको यह अवार्ड दिया गया 2022 का? राफेल नडाल को, राफेल नडाल को। और वुमेन कैटेगरी के अंदर किसको दिया गया? ईगा स्वीटेक को, ईगा स्वीटेक, बराबर, जो पोलैंड से बिलोंग करते हैं। राफेल नडाल कहाँ से बिलोंग करते हैं? स्पेन से बिलोंग करते हैं, बराबर। अभी इस न्यूज़ के बारे में बात करते हैं। ओके, अगर मैं ITF international tennis federation world champion awards की बात करूं तो ये अवार्ड्स चार कैटेगरी के अंदर दिए जाते हैं। Singles category, doubles category, wheelchair world champions और जूनियर कैटेगरी। ये चार कैटेगरी के अंदर दिए जाते हैं मेल्स और फीमेल्स कैटेगरी के अंदर। लेकिन आपको क्या ध्यान में रखना है, सिंगल्स और डबल्स कैटेगरी के अंदर मेल्स और फीमेल्स कैटेगरी के अंदर किसको मिला वही चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, बराबर ना। ओके, ये ITF world champion award 2022 का मेन कैटेगरी के अंदर किसको मिला? राफेल नडाल को। अभी राफेल नडाल को यह अवार्ड क्यों मिला उसके बारे में बात करते हैं कि राफेल नडाल ने दो ग्रैंड स्लैम जीते थे, एक तो ऑस्ट्रेलियन ओपन और रोलैंड गैरोस। रोलैंड गैरोस मतलब फ्रेंच ओपन का दूसरा नाम है। देखो फ्रेंड्स, टेनिस के अंदर चार ग्रैंड स्लैम होते हैं साल के अंदर, बराबर ना। कौन कौन से? एक तो ऑस्ट्रेलियन ओपन, ऑस्ट्रेलियन ओपन, दूसरा है यूएस ओपन, तीसरा है फ्रेंच ओपन और चौथा है विंबलडन। ये टेनिस के अंदर चार ग्रैंड स्लैम होते हैं एक साल के अंदर, विंबलडन, राइट। और ये चार ग्रैंड स्लैम में से राफेल नडाल ने 2022 के अंदर ऑस्ट्रेलियन ओपन जीता था और फ्रेंच ओपन। फ्रेंच ओपन का दूसरा नाम क्या है? रोलैंड गैरोस, बराबर ना। इसके लिए उनको ये अवार्ड मिला गया 2022 का world champion award, right. Previously Rafael Nadal ने ये अवार्ड टोटल चार बार जीते थे उसके पहले। सबसे पहले कब जीता था? 2008 के अंदर, उसके बाद 2010 के अंदर, उसके बाद 2017 के अंदर, उसके बाद 2019 के अंदर। और ये 2022 का उनको पांचवी बार ये अवार्ड मिला है।
तो अभी तक सबसे ज़्यादा बार ये I T F world champion award सबसे ज़्यादा बार मेन कैटेगरी के अंदर नोवाक जोकोविक को मिला है। कितनी बार? 7 बार। पेट साम्प्रास को मिला है 6 बार और रोजर फेडरर और राफेल नडाल को 5 बार मिला है, राइट। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, ओके। अगर मैं ईगा स्वेटिक की बात करूँ, ईगा स्वेटिक जिनको वुमेन कैटेगरी के अंदर ये I T F world champion award 2022 के, अ, के अंदर मिला है, तो ये ईगा स्वेटिक कहाँ से बिलोंग करती है? पोलैंड से। और वो फर्स्ट पोलिश वुमेन है to be name as a I T F world champion, right. तो पहली वुमेन पोलैंड की जिनको ये अवार्ड मिला। उनको ये अवार्ड क्यों मिला? क्योंकि उन्होंने भी 2 ग्रैंड स्लैम जीते थे 2022 के अंदर, आ, सिंगल कैटेगरी फीमेल कैटेगरी के अंदर। कौन कौन से 2 ग्रैंड स्लैम जीते थे उन्होंने? फ्रेंच ओपन और यूएस ओपन, फ्रेंच ओपन और यूएस ओपन जीता था, बराबर ना, राइट। तो यहाँ पे उन्होंने भी 2 ग्रैंड स्लैम जीते थे 2022 के अंदर, इसके लिए उनको ये अवार्ड मिला गया है, बराबर ना। अगर मैं, अगर मैं डबल्स कैटेगरी की बात करूँ तो डबल्स कैटेगरी के अंदर ये वर्ल्ड चैंपियन अवार्ड किसको मिला? अगर मैं फीमेल की बात करूँ तो फीमेल के अंदर बारबरा क्रेजिकोवा और कैटरीना साइनाकोवा, ये दोनों वुमेन को यहाँ पे डबल्स कैटेगरी के अंदर ये I T F world champion award मिला है। क्यों मिला है? क्योंकि टोटल उन्होंने 4 ग्रैंड स्लैम में से 3 ग्रैंड स्लैम 2022 के अंदर जीते थे। कौन कौन से? ऑस्ट्रेलियन ओपन, विंबलडन और यूएस ओपन, 4 में से 3 उन्होंने जीते थे, इसके लिए उनको ये अवार्ड मिला। उसके अलावा, अ, इनको ये अवार्ड है ना थर्ड टाइम मिला है, थर्ड टाइम मिला है, बराबर ना, और 2 कंटिन्यूसली साल के अंदर मिला है। 2018 के अंदर मिला था सबसे पहली बार ये दोनों, अ, खिलाड़ी को डबल्स कैटेगरी के अंदर, 2021 के अंदर दूसरी बार मिला, 2022 के अंदर तीसरी बार मिला, बराबर ना। तो इनको ये अवार्ड 3 बार, अ, दिया गया है अभी तक, बराबर ना। उसके अलावा अगर मेल कैटेगरी के अंदर डबल्स कैटेगरी की बात करें तो Rajeev Ram and Joe Salisbury, Rajeev Ram and Joe Salisbury, उनको ये I T F men's double world champion award मिला है और उनको ये अवार्ड पहली बार मिला है, राइट। तो I think आपको इसके अंदर समझ में आया होगा। अगर मैं इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन की बात करूँ तो उसके प्रेसिडेंट कौन है? डेविड हगेर्टी। हेडक्वार्टर उसके लंदन यूके के अंदर है और कब एस्टेब्लिश हुआ था? 1913 के अंदर, ओके। तो I think आपको इस न्यूज़ के अंदर अच्छे से समझ में आया होगा फ्रेंड्स। ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली इंडिया ने सक्सेसफुली कैरी आउट किया है night trial of the nuclear capable Agni 5 missile. Okay, important news है। देखो फ्रेंड्स, अगर मैं अग्नि फाइव मिसाइल की बात करूँ कि Agni five missile friends nuclear capable है, वो न्यूक्लियर वॉरहेड्स को लेके जा सकता है और वो इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है। देखो इंटर कॉन्टिनेंटल मतलब वो एक कॉन्टिनेंट में से दूसरे कॉन्टिनेंट तक टारगेट को अचीव कर सकती है। उसकी रेंज है ना 5000 किलोमीटर है, बराबर ना, और वो सरफेस टू सरफेस है। देखो मिसाइल्स सरफेस टू सरफेस मतलब क्या है कि उसको सरफेस के ऊपर से लॉन्च किया जाता है और उसका टारगेट भी कहाँ पे होता है, सरफेस के ऊपर। सरफेस टू एयर मिसाइल का मतलब क्या हो गया, सरफेस टू एयर, तो सरफेस के ऊपर से लॉन्च किया जाता है और उसका टारगेट कहाँ पे होता है, एयर के अंदर। मतलब एयरक्राफ्ट वगैरह को अगर ज़मीन के ऊपर से टारगेट करना है तो सरफेस टू एयर वाली मिसाइल चाहिए। अगर कोई टैंक को, अगर आपको कोई दूसरी जगह पे कोई टैंक को या तो फिर कोई जगह को आपको टारगेट करना है तो आपको सरफेस टू सरफेस वाली मिसाइल चाहिए। अगर आप कोई जगह पे एयरक्राफ्ट में से कोई जगह पे मिसाइल छोड़ना चाहते हो तो आपके लिए वो मिसाइल कौन से टाइप की होनी चाहिए, एयर टू सरफेस या तो फिर एयर टू एयर, एयरक्राफ्ट के अंदर से आप किसी एयरक्राफ्ट को अगर टारगेट करना चाहते हो तो, राइट। तो ये सब मिसाइल्स के टाइप होते हैं। तो ये जो अग्नि फाइव मिसाइल है वो इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है। उसकी जो रेंज है ना 5000 किलोमीटर है, मतलब एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट तक आप टारगेट कर सकते हो, राइट। और वो न्यूक्लियर कैपेबल है, अब न्यूक्लियर वेपन्स को वो ले जा सकती है, राइट। तो ये उसका जो फर्स्ट ट्रायल है वो 2012 के अंदर हुआ था, ये अग्नि फाइव मिसाइल का। ये उसका पहला ट्रायल हुआ है नाइट के अंदर, नाइट ट्रायल पहली बार हुआ है अग्नि फाइव मिसाइल का, इसके लिए वो रिसेंट न्यूज़ के अंदर है, बराबर ना। अगर मैं अग्नि फाइव मिसाइल की बात करूँ तो ये अग्नि फाइव मिसाइल जैसे मैंने आपको बात किया वो कितने टन का न्यूक्लियर वॉरहेड्स लेके जा सकती है, 1.5 टन का। उसके अलावा उसकी रेंज 5000 किलोमीटर तक की है, बराबर ना। और इसको कौन से प्रोग्राम के अंदर डेवलप किया गया है, integrated guided missile development programme. Integrated guided missile development programme के अंडर में उसको डेवलप किया गया है। ये प्रोग्राम किसके द्वारा लॉन्च किया गया था, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के द्वारा। ये प्रोग्राम के अंडर में डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने पाँच मिसाइल्स को डेवलप करने का प्लान बनाया था। कौन कौन सी पाँच मिसाइल? पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, नाग और आकाश। ये पाँच मिसाइल को उनको डेवलप करना था ये integrated guided missile development programme के अंडर में, और उसी प्रोग्राम के अंडर में ये अग्नि फाइव मिसाइल को अभी लॉन्च किया गया है, बराबर ना, राइट। तो ये अग्नि का उसकी जो ओरिजिनल मिसाइल थी अग्नि, उसका ये फिफ्थ अपडेटेड वर्जन है, राइट। ओके, अगर मैं हमारे काउंटर पार्ट के बारे में बात करूँ, हमारे जो कॉम्पिटिटर है चाइना, चाइना के पास ये अग्नि फाइव के समकक्ष कोई मिसाइल है तो हाँ है। क्या नाम है उसका? डोंगफिंग 41, डोंगफिंग 41। उसकी रेंज कितनी है? 12,000 से 15,000 किलोमीटर है, बराबर ना। तो ये चाइना से पूरे एशिया को टारगेट कर सकता है या तो और एशिया को कवर करके वो यूरोप को भी टारगेट कर सकता है इस मिसाइल के माध्यम से, बराबर ना। ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी recently India receives its final 36 Rafale jet from the France. Important news है कि अभी रिसेंटली इंडिया ने रिसीव किया इट्स फाइनल 36 राफेल एयरक्राफ्ट। कहाँ से आया वो? फ्रांस से आया। तो इस न्यूज़ के बारे में बात करते हैं। तो इंडिया ने 36 राफेल का ऑर्डर दिया था फ्रांस को, कितने थाउजेंड करोड़ का? 60,000 करोड़ का, राइट। एक एग्रीमेंट हुआ था, इंटर गवर्नमेंट एग्रीमेंट। कब हुआ था? 2016 के अंदर। और इंडिया की तरफ से नेगोशिएशन किसके द्वारा किया गया था? तो इंडिया की तरफ से नेगोशिएशन, अ, उस तरफ, अ, उस टाइम के जो हमारे इंडियन एयरफोर्स के जो चीफ थे आर के सिंह भदौरिया, आर के सिंह भदौरिया, उनके द्वारा इंडिया की तरफ से नेगोशिएशन किया गया था, आर के सिंह भदौरिया। और टोटल 36 राफेल जेट फ्रांस से हमने मंगवाए थे 60,000 करोड़ के अंदर, और एक राफेल जेट का प्राइस कितना था? 670 करोड़ के आसपास, बराबर ना। और ये जो 36 राफेल, अ, जेट्स है वो अभी इंडिया के अंदर कहाँ कहाँ पे स्थित हैं? तो अम्बाला हरियाणा के अंदर एक एयरबेस है वहाँ पे, और उसके अलावा यहाँ पे हमारे, अ, जो वेस्ट बंगाल के अंदर, अ, हसीमारा है, हसीमारा, बराबर ना, वहाँ पे, अ, ये दोनों जगह पे, अ, 36, अ, राफेल, बराबर ना, स्थित है, राइट। उसके अलावा ये जो फर्स्ट राफेल जेट है दो हज़ार बीस के अंदर वो कहाँ पे आया था? अम्बाला हरियाणा के अंदर, बराबर ना। फर्स्ट राफेल जेट अम्बाला हरियाणा के अंदर आया था 2020 के अंदर। एग्रीमेंट कब साइन किया गया था? 2016 के अंदर। कितने थाउजेंड करोड़ का? 60,000 करोड़ का, बराबर ना, राइट, ओके। और ये राफेल जेट्स इंडिया के लिए फ्रांस की कौन सी कंपनी के द्वारा बनाया गया? डेसॉल्ट एविएशन के द्वारा, डेसॉल्ट एविएशन के द्वारा, बराबर ना। तो आई थिंक आपको इसके बारे समझ में आया होगा। और अभी जो लास्ट राफेल जेट है वो इंडिया ने अभी रिसीव किया है, बराबर, जो फ्रांस से आया है, ओके। हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली इंडिया और नेपाल के बीच में एक जॉइंट ट्रेनिंग एक्सरसाइज हुई, और एक्सरसाइज का नाम क्या है? सूर्य किरण, राइट। और सूर्य किरण का ये सिक्सटीन्थ वर्जन था, बराबर ना। और ये कहाँ पे हुआ? सलजांदी नेपाल के अंदर, नेपाल के अंदर हुआ, राइट। तो इसके बारे में बात करते हैं। The sixteen edition of the Indo Nepal joint training exercise Surya Kiran, उसका सिक्सटीन वर्जन कहाँ पे हुआ? इंडिया और नेपाल के बीच में, नेपाल के अंदर हुआ, राइट। पार्टिसिपेंट्स की बात करें तो नेपाल के army soldiers of the Shri Bhawani Bux battalion, Nepal का कौन सा ग्रुप था? श्री भवानी बख्श बटालियन, और इंडियन आर्मी की तरफ से गोरखा राइफल, बराबर ना, इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। अगर मैं ये एक्सरसाइज सूर्य किरण की बात करूँ तो ये सूर्य किरण एक्सरसाइज इंडिया और नेपाल के बीच में कब से होती है? 2011 से होती है।
और इस एक्सरसाइज का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है तो कि जंगल वॉरफेयर और काउंटर टेररिज्म ऑपरेशंस के अंदर दोनों देश कोऑपरेशन से काम करें। उसके अलावा humanitarian assistance and disaster relief के अंडर में भी वो एकदम कोऑपरेशन से काम करे। अभी ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस क्या होता है कि फॉर एग्जांपल अभी रिसेंटली अफगानिस्तान के अंदर तालिबान के द्वारा टेक ओवर किया गया था, तो बहुत सारे इंडियंस को वहाँ से निकालने के लिए हमने कुछ मिशंस लॉन्च किए थे, तो उसको बोलते हैं ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस। डिजास्टर रिलीफ क्या होता है कि फॉर एग्जांपल कोई जगह पे बाढ़ आई तो वहाँ से लोगों को निकालना है तो उसको बोलते हैं डिजास्टर रिलीफ। तो ये सब एक्टिविटी करने से पहले उस एक्सरसाइज करनी पड़ती है, तब हम वहाँ पे एक्शन ले सकते हैं, बराबर ना। तो ये टेररिज्म के सामने कैसा डिफेंस किया जाए, किस तरीके से ये H A D R activity किया जाए, बराबर ना। तो उसके लिए तालीम एक दूसरे को देने के लिए यहाँ पे इस एक्सरसाइज होती है 2011 से। कौन सी एक्सरसाइज? सूर्य किरण। कौन से दो देश के बीच में? इंडिया और नेपाल के बीच में, बराबर ना। हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली गूगल ने पार्टनरशिप की है किसके साथ? डिजी लॉकर के साथ, to bring on device storing of the government IDs. अब ये न्यूज़ क्या कहती है उसके बारे में सोचते हैं। गूगल ने भी अनाउंस किया है a partnership with the DigiLocker. DigiLocker क्या है? एक government authorise identification storage system to bring the local storage of the government issued IDs on the Android device. अभी देखो इसके अंदर क्या किया जाएगा कि ये जो डिजी लॉकर एप्लीकेशन है ना उसको अपडेट किया जाएगा किसके द्वारा? एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस। ये एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस किसके द्वारा बनाया गया है? गूगल के द्वारा बनाया गया है। और इसके अंदर, इस एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस के अंदर गूगल का आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ किया गया है। गूगल के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जो ऑफरिंग्स है उसको यूज़ किया गया है। तो ये क्या करेगा कि फॉर एग्जांपल अभी ये गूगल के द्वारा डेवलप किया गया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी का यूज़ करके ये एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस बनाया गया है इस डिजी लॉकर के एप्लीकेशन को अपडेट करने के लिए। तो अगर आपने इस अपडेटेड वर्जन को आपने डाउनलोड किया है और इस एप्लीकेशन के अंदर आप जाके फॉर एग्जांपल आप आधार कार्ड का फ़ोटो निकालते हो, इमेज कैप्चर करते हो, बराबर ना, तो वो आधार कार्ड को वो पता चल जाएगा कि ये गवर्नमेंट आईडी है और ये गवर्नमेंट आईडी ऑटोमेटिकली डिजी लॉकर के अंदर स्टोर हो जाएगा। समझ में आ रहा है? फॉर एग्जांपल आपने पान कार्ड का फोटो निकाला तो उसको ऑटोमेटिकली उस एप्लीकेशन को ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा कि आ, ये गवर्नमेंट आईडी है और वो ऑटोमेटिकली डिजी लॉकर के अंदर स्टोर हो जाएगा। तो ये गूगल के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ करके एक एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस डेवलप किया गया है और ये डिजी लॉकर के एप्लीकेशन को अपडेट किया गया है और ये गवर्नमेंट आईडीज़ को आप ऑटोमेटिकली स्टोर करने के लिए। आई थिंक इसको आपको समझ में आया होगा।
ओके, अगर मैं डिजी लॉकर के बारे में बात करूँ तो total 137 million people are registered users of the DigiLocker. More than 2300 issuers have produced more than 5.6 million do-, documents using the program to the date. DigiLocker के अंदर 5.6 मिलियन डॉक्यूमेंट स्टोर है, 2300 इश्यूअर्स, अ, के द्वारा जो प्रोड्यूस किए गए हैं वो, और डिजी लॉकर टोटल 137 मिलियन पीपल इंडिया के अंदर यूज़ कर रहे हैं, बराबर ना, राइट। और ये जो एप्लीकेशन है किसके द्वारा डेवलप किया गया था? DigiLocker application ministry of electronics और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के द्वारा डेवलप किया गया था। DigiLocker will be soon be pre-installed on the Android devices and is authorized to function as a equivalent of an official document. DigiLocker है ना बहुत ही जल्दी वो हर एक एंड्रॉइड डिवाइस के अंदर प्री इंस्टॉल कैटेगरी के अंदर आएगी। मतलब आप फॉर एग्जांपल कोई नया एंड्रॉइड फ़ोन लोगे तो उसके अंदर प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन होगा डिजी लॉकर, राइट, ओके। अगर मैं डिजी लॉकर की बात करूँ तो is a flagship initiative of the ministry of electronics and information technology under the digital India programme के अंडर में लॉन्च किया गया था। The digital documents are legally valid documents under the Indian Information Technology Act 2000. Indian Information Technology Act 2000 के अंडर में ये जो डिजिटल डॉक्यूमेंट्स हैं वो लीगली वैलिड डॉक्यूमेंट्स हैं, बराबर ना, राइट। उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे डिजी लॉकर का? न्यू दिल्ली के अंदर। अगर मैं गूगल की बात करूँ तो गूगल के सीईओ कौन है? सुंदर पिचाई। हेडक्वार्टर कैलिफोर्निया यूएस के अंदर। और उसका एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ? 1998 के अंदर, बराबर ना, ओके। हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि Madhya Pradesh gets India's first and world second infantry museum कहाँ पे? महू कैंटोनमेंट के अंदर। और ये कहाँ पे आया है? इंदौर के अंदर। कैंटोनमेंट मतलब एक मिलिट्री बेस, बराबर, मिलिट्री बेस जहाँ पे मिलिट्री के मतलब हेडक्वार्टर्स वगैरह है, बराबर ना, राइट। तो महू, महू करके एक जगह है, बराबर ना, महू कैंटोनमेंट कहाँ पे आया है? इंदौर के अंदर। वहाँ पे इंडिया का पहला और वर्ल्ड का दूसरा इन्फेंट्री म्यूजियम यहाँ पे एस्टेब्लिश किया गया है। इन्फेंट्री म्यूजियम मतलब फ्रेंड्स कि वॉर हिस्ट्रीज, हमने अभी तक जितने भी वॉर्स हुए हैं उसके अंदर हमारे क्या अचीवमेंट्स रही हैं, हमने क्या-क्या चीज़ें इस्तेमाल की, कौन-कौन सी ग्रुप ने वहाँ पे पार्टिसिपेट किया था उस वॉर के दौरान, बराबर ना। तो ये सभी एक म्यूजियम के द्वारा, द्वारा बताया गया है, बराबर ना। तो ये ऐसा इन्फेंट्री म्यूजियम पहली बार इंडिया के अंदर ओपन हो रहा है इंदौर के अंदर, राइट। अगर मैं इस म्यूज़ियम के बारे में बात करूँ तो इस म्यूज़ियम को 2009 से बनाना स्टार्ट किया गया था और 2019 के अंदर उसका कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुआ, बराबर ना। टोटल 2 एकड़ लैंड के ऊपर इसका एस्टेब्लिशमेंट किया गया है, 3 स्टोरी की बिल्डिंग है, बराबर। इस म्यूज़ियम के अंदर 1747 से लेकर 2020 तक जितने भी हमने अचीवमेंट्स किए हमारे कोप्स के द्वारा, हमारे जो आर्मी के कोप्स हैं, हमारे जो जवान हैं, बराबर ना, हर पूरे इन्फेंट्री कोर्प्स मतलब सभी फोर्सेस के जो कोर्प्स के द्वारा जितने भी अच्छे अचीवमेंट्स किए गए हैं, बराबर, उस सभी के बारे में यहाँ पे दिखाया जाएगा 1747 से 2020 तक के, बराबर ना, सभी किस्से यहाँ पे म्यूजियम के द्वारा बताया जाएगा, बराबर। तो ऐसा ये इंडिया के अंदर फर्स्ट है, लेकिन वर्ल्ड के अंदर कौन सा म्यूजियम है? सेकंड। तो फर्स्ट म्यूजियम कहाँ पे है? यूएस के अंदर है, यूएस के अंदर है, बराबर ना। तो आपको ये ध्यान में रखना है, राइट। तो वर्ल्ड का फर्स्ट इन्फेंट्री म्यूजियम यूएस के अंदर, सेकेंडरी इन्फेंट्री म्यूजियम इंडिया के अंदर कहाँ पे? इंदौर, इंदौर के अंदर, बराबर ना। और टोटल 1747 से लेके 2020 तक के हमारे सभी इन्फेंट्री कोर्प्स हैं, बराबर, जो हमारे जवान हैं उनकी सभी अचीवमेंट्स के बारे में यहाँ पे इस म्यूजियम के द्वारा दिखाया जाएगा। ओके फ्रेंड्स, ओके हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली हमारे union finance minister Nirmala Sitharaman के द्वारा चेयर की गई है fortieth meeting of the GST council की। इसके बारे में बात करते हैं। तो fortieth meeting of the GST council कहाँ पे हुई थी? न्यू दिल्ली के अंदर, राइट। इसको चेयर किसके द्वारा किया गया? जो हमारे यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर है निर्मला सीतारमन, उसके द्वारा किया गया, राइट। और इस मीटिंग के अंदर जीएसटी काउंसिल की मीटिंग के अंदर टोटल 33 लोग बैठते हैं। इसमें से दो सेंट्रल गवर्नमेंट के होते हैं और 31 लोग स्टेट गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, राइट। और दो सेंट्रल गवर्नमेंट के कौन-कौन होते हैं? एक तो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर जो चेयरमैन होते हैं और एक होते हैं minister of state of the finance, और वो कौन थे इस बार? पंकज चौधरी, बराबर ना। ये दो लोग सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से बैठते हैं, बराबर ना। तो इस जीएसटी काउंसिल की बात करूँ फ्रेंड, तो जीएसटी काउंसिल ये वही काउंसिल है कि जहाँ पे जीएसटी रेट्स डिफाइन किए जाते हैं, कौन सी चीज़ों के ऊपर कितना जीएसटी लगेगा, कितना सेज लगेगा, राइट, वो सभी चीज़ें यहाँ पे डिसाइड की जाती है, बराबर ना। आप बोल सकते हो कि जीएसटी का करता धरता है ये, बराबर ना। ओके, अगर मैं ये forty eight GST council meeting की हाईलाइट्स के बारे में बात करूँ तो उसमें क्या-क्या कुछ रिविजन्स किए गए उसके बारे में देखते हैं। तो जीएसटी काउंसिल के अंदर क्लैरिफाई किया गया है कि जो स्पोर्ट्स यूटिलिटी व्हीकल्स है उसके ऊपर जो जीएसटी लगता है उसके ऊपर कितना सेस लगेगा, 22% सेस। देखो फ्रेंड्स, आपको भी पता है कि टैक्स के ऊपर सरचार्ज लगता है, टैक्स के ऊपर क्या लगता है? सरचार्ज। और टैक्स और सरचार्ज के ऊपर क्या लगता है? सेस, बराबर ना। देखो फॉर एग्जांपल मैं टैक्स पे करता हूँ फॉर एग्जांपल ten thousand rupees, ten thousand rupees मैंने टैक्स पे किया, और अगर मेरी इनकम, अगर मेरी इनकम फॉर एग्जांपल 50 लाख से ज़्यादा है, अगर मेरी इनकम 50 लाख से ज़्यादा है तो मेरे ऊपर क्या लगेगा? सरचार्ज लगेगा। जो मैं टैक्स पे करता हूँ ना उसके ऊपर सरचार्ज लगता है, बराबर ना। तो मैं टैक्स फॉर एग्जांपल सरचार्ज मेरे ऊपर 10% लगता है, 10%, तो मैं टैक्स कितना पे करता हूँ? 10,000, तो उसका 10% मतलब 1,000, 1,000 मुझे क्या पे करना पड़ेगा? सरचार्ज पे करना पड़ेगा।
और ये टैक्स और सरचार्ज दोनों के ऊपर सेज लगता है। फॉर एग्जांपल सेज टेन परसेंट लगता है तो सेज अभी किसके ऊपर लगेगा? टेन थाउजेंड जो टैक्स मैंने पे किया, वन थाउजेंड जो मैंने सरचार्ज पे किया, तो टोटल ग्यारह हज़ार हो गए। ग्यारह हज़ार के ऊपर टेन परसेंट सेज मतलब ग्यारह सौ रुपीज़, ग्यारह सौ रुपीज़। तो मुझे सेज कितना पे करना पड़ेगा? ग्यारह सौ रुपीज़। यहाँ पे सीखने वाली चीज़ क्या है, ये जो सेज है ना, सेज वो टैक्स और सरचार्ज के ऊपर लगता है। अगर सर, अगर मेरी इनकम पचास लाख से कम होगी तो मेरे ऊपर सरचार्ज नहीं लगेगा, तो सेज कहाँ पे लगेगा? डायरेक्टली टैक्स ऊपर, डायरेक्टली टैक्स के ऊपर लगेगा। समझ में आया? ओके। अभी जीएसटी भी वन टाइप ऑफ टैक्स है, बराबर, goods and service tax. Okay, अभी आप कोई व्हीकल परचेस करोगे तो आप जीएसटी पे करोगे, व्हीकल परचेस करोगे तो आप जीएसटी पे करोगे, तो जो भी जीएसटी पे करते हो ना तो उसके ऊपर सेज लगता है, व्हीकल परचेस करने के ऊपर। जीएसटी के ऊपर क्या लगता है? सेज लगता है, ये टैक्स के ऊपर सेज लगता है। और अभी क्या बोला गया, और ये सेज व्हीकल्स के ऊपर ही लगता है, जीएसटी के ऊपर सेज है ना, व्हीकल्स के ऊपर लगता है, बराबर। व्हीकल्स के ऊपर, फिर बहुत सारे तम्बाकू के प्रोडक्ट्स है उसके ऊपर लगता है, फिर अगर आप, अ, अ, कोल का मैन्युफैक्चरिंग करते हो तो उसके ऊपर जीएसटी के ऊपर सेज लगता है, बराबर ना। तो ये व्हीकल्स के ऊपर सेज कितना लगता है जीएसटी के ऊपर? थ्री परसेंट से ट्वेंटी टू परसेंट। मतलब फॉर एग्जांपल मैंने जीएसटी सौ रुपीज़ पे किया तो मुझे कितना पे करना पड़ेगा सेज? तीन रुपये से लेके बाईस रुपये तक, राइट। तो यहाँ पे स्पोर्ट्स यूटिलिटी व्हीकल के ऊपर अभी सरकार ने ऐसा बोला है कि अगर आप स्पोर्ट्स यूटिलिटी व्हीकल एसयूवी अगर आप परचेस करते हो तो आपको जीएसटी तो भरना ही पड़ेगा और उसके ऊपर आपको सेस भी भरना पड़ेगा, और वो सेस कितना फिक्स कर दिया है? Twenty two percent, twenty two percent cess, बराबर ना। ओके, सेकंड कि GST on the pulse husk, ये जो हम गुजराती में बोले तो ये जो सेके हुए जो कठोड़, अगर मैं हिंदी में बोलूँ बराबर, तो सेके हुए जो कठोड़ आते हैं बराबर ना, उसके ऊपर अभी जीएसटी पहले पाँच परसेंट लगते थे, अभी कितना कर दिया है? नील कर दिया है, बराबर ना। और इथाइल अल्कोहल, ये इथाइल अल्कोहल के ऊपर अभी जीएसटी, ये इथाइल अल्कोहल कहाँ पे यूज़ होता है? तो ब्लेंडिंग करने में, किसके साथ ब्लेंडिंग करने में? पेट्रोल के साथ। तो अभी भी आपको पता है कि हम इथेनॉल का ब्लेंडिंग करने पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, तो इथाइल अल्कोहल के जो ब्लेंडिंग करने में यूज़ होता है बराबर पेट्रोल के अंदर, उसके ऊपर अभी तक जीएसटी अठारह परसेंट लगता था, अभी कितना लगेगा? फाइव परसेंट, बराबर। तो इसके अंदर भी कम कर दिया गया है। ओके, और जीएसटी से रिलेटेड एक रिसेंट न्यूज़ थी, उसके बारे में मैं बात करूं कि जीएसटी के आने के बाद बहुत सारी कंपनी है ना प्रॉफिटरिंग करती थी। तो इस प्रॉफिटरिंग, प्रॉफिटरिंग का मतलब मुनाफा, मुनाफाखोरी, बराबर ना। तो बहुत सारी कंपनी प्रॉफिटरिंग करती थी, तो इस प्रॉफिटरिंग को रोकने के लिए नेशनल एंटी प्रॉफिटिंग Agency, national anti profiteering agency को अपॉइंट किया गया था, बराबर ना, इस प्रॉफिटरिंग को रोकने के लिए, जो जीएसटी के आने के बाद जो कंपनीज प्रॉफिटरिंग करती थी उसको रोकने के लिए, बराबर ना, national anti profiteering agency authority को अपॉइंट किया गया था। तो उसका कार्यकाल अभी थर्टी नवंबर को एंड हो गया है। तो ये पहली दिसंबर से ये जीएसटी के ऊपर जो प्रॉफिटरिंग करती है कंपनी, उसके ऊपर देखरेख कौन रखेगा? कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया रखेगा, बराबर ना। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। ओके फ्रेंड्स, बराबर ना। अगर मैं जीएसटी काउंसिल की बात करूँ तो 2016 के अंदर Union cabinet chair by the prime minister Narendra Modi ने अप्रूव किया establishment of the GST council का। GST council will be a joint forum of the centre and states in accordance with the article 279A of the amended constitution. It will be made up of the following members. Union finance minister chairperson हो गए, union minister of the state in charge of the revenue finance वो उसके मेंबर हो गए, और उसके अलावा minister in charge of the finance और टैक्सेशन और any other minister nominated by the each state government. तो हर एक स्टेट में से एक रिप्रेजेंटेटिव आएगा और केंद्र सरकार के दो पर्सन होंगे, एक फाइनेंस मिनिस्टर और minister of state of the finance, बराबर ना। तो I think आपको इस न्यूज़ के अंदर अच्छे से समझ में आया होगा फ्रेंड्स। हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी recently union minister doctor Jitendra Singh के द्वारा रिलीज किया गया है the annual report of the centralise public grievance redress and monitoring system. इसके बारे में बात करते हैं कि डॉक्टर जितेंद्र सिंह कौन है। Union minister of the state, minister of the personnel, public grievances and pension, उन्होंने रिलीज किया एक report on the centralise public grievance redress and monitoring system, कौन से ईयर के लिए? 2022 के लिए। इसके बारे में देखते हैं। अगर मैं इस रिपोर्ट के हाईलाइट के बारे में बात करूं कि अकॉर्डिंग टू द रिपोर्ट 2022 के अंदर टोटल 18 लाख के आसपास ग्रीवेंसेस को रिसीव किया गया था हर एक मिनिस्ट्री के द्वारा। हर एक मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट के सभी ग्रीवेंसेस को मिला के कितने रिसीव किए गए थे? ग्रीवेंसेस मतलब कंप्लेंट्स, अठारह लाख, अठारह, अठारह लाख के आसपास, बराबर ना। उसमें से 15 लाख के आसपास रिड्रेस किए गए हैं, उसको रिसॉल्व किए गए हैं, बराबर ना। और उसमें से 11 lakh cases among these were dispose by the central ministry. ये 15 लाख केसेस मतलब साढ़े पंद्रह लाख केसेस जो रिसॉल्व किए गए हैं, रिड्रेस किए गए हैं, उसमें से ग्यारह पॉइंट थर्टी लाख केसेस सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा रिसॉल्व किए गए हैं और उसमें से फोर पॉइंट थर्टी लाख केसेस बराबर ना स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा रिसॉल्व किए गए हैं, राइट, ओके। और ये जो average disposal time of the central ministries and the departments has been improve from the 32 days in 2021 to 27 days in 2022। जो पहले एक कंप्लेंट को रिसोल्व करने में पहले एवरेज टाइम था 32 डेज 2021 के अंदर, अभी कितना हो गया है? 27 डेज हो गया है। अगर मैं सेंट्रल मिनिस्ट्रीज और डिपार्टमेंट्स की बात करूँ तो, बराबर ना, राइट।
और for the first time since the inception of this system the public grievances case redressal has cross 1 lakh cases per month. Last 4 महीने से कंटिन्यूसली, बराबर ना, आप देख सकते हो यहाँ पे कि अगस्त महीने के अंदर 1.14 लाख केसेस को रिसोल्व किया गया, सितंबर महीने के अंदर 1.17 लाख, अक्टूबर महीने के अंदर 1.19 लाख और नवंबर महीने के अंदर 1.08 लाख। तो पहली बार ऐसा हुआ है कि कंटिन्यूसली 4 महीने तक एक एक लाख केसेस को सॉल्व किया गया है, बराबर ना। तो ये भी एक अचीवमेंट है, बराबर। कि ये रिड्रेसल सिस्टम के अंदर इतना इम्प्रूवमेंट क्यों हुआ? क्योंकि गवर्नमेंट के द्वारा 10 स्टेप रिफॉर्म्स लिए गए हैं। उसमें से पहला है कि सिस्टम का यूनिवर्सलाइजेशन किया गया कि आप जो भी ग्रीवेंस डालते हो वो लास्ट माइल तक पहुँच जाता है, राइट। फिर टेक्नोलॉजिकल इनहेंसमेंट किया गया है, ऑटोमेटिक फ्लैगिंग और अर्जेंट ग्रीवेंसेस, अर्जेंट ग्रीवेंसेस को ऑटोमेटिकली वो हाईलाइट करेगा ताकि उसको जल्दी से सॉल्व किया जाए, बराबर, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लैंग्वेज के द्वारा, राइट। फिर तीसरा है लैंग्वेज ट्रांसलेशन, हर एक, अ, ग्रीवेंस को यहाँ पे 22 शेड्यूल लैंग्वेजेस के अंदर ट्रांसलेट किया जाता है, बराबर, इस पोर्टल के ऊपर। उसके अलावा ग्रीवेंस रिड्रेसल इंडेक्स भी बनाया जाता है जो मिनिस्ट्रीज और डिपार्टमेंट को रैंक प्रोवाइड करता है ताकि वो अपने परफॉर्मेंस को और बेहतर कर सके। फीडबैक कॉल सेंटर, ग्रीवेंस को रिड्रेस करने के बाद, अ, कस्टमर को पूछा जाता है कि भाई आपका, अ, कैसा रहा, आपने बराबर आपका ग्रीवेंस रिड्रेस, रिड्रेस हुआ कि नहीं हुआ है। फिर one nation one portal, integration of the state portal and other government of India portals with this portal, बराबर ना, सभी का एक ही पोर्टल के अंदर कन्वर्जन किया गया है। और इंक्लूसिविटी एंड आउटरीच, राइट, कि आप कोई भी जगह पे फॉर एग्जांपल आप घर पे बैठे बैठे आप ग्रीवेंस नहीं कर सकते तो आपके लिए नज़दीक में कॉमन सर्विस सेंटर में जाके भी आप ग्रीवेंस, अ, आपका दर्ज करवा सकते हो, बराबर ना। फिर training and capacity building, okay, उसके अलावा monitoring process, monthly report for the both the central ministries और डिपार्टमेंट्स एंड द स्टेट और यूनियन टेरिटरीज के पास से मंथली रिपोर्ट मांगे जाते हैं कि भाई आपने कितने ग्रीवेंस को रिड्रेस किया। Data storage unit establish at the department of the administrative reforms and public grievances, ये सभी ग्रीवेंस का एक ही जगह पे डेटा स्टोर रहे, बराबर ना। इसके लिए डेटा स्टोरेज यूनिट भी बनाया गया इस संस्था के अंदर, बराबर ना, ताकि उस डेटा का अच्छी तरीके से एनालिसिस कर सके, बराबर। तो, अ, ये सब स्टेप्स की वजह से ये, अ, सिस्टम ज़्यादा ग्रीवेंस को रिड्रेस कर पाया है, बराबर ना, ऐसा ये रिपोर्ट कहता है। ओके, ओके, हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली मेघालय ने टॉप किया है states in the average monthly income per agricultural household, बराबर ना, इसके बारे में बात करते हैं। According to the seventy seventh round of the situation assessment survey, Situation assessment survey of the agriculture households in the rural areas of the India, Meghalaya tops the list of the average monthly income per agriculture household, बराबर ना। तो सर्वे का नाम क्या है? Situation assessment survey. Agriculture household का यहाँ पे सर्वे किया गया है और एवरेज मंथली इनकम सबसे ज़्यादा पर एग्रीकल्चर हाउस होल्ड के अंदर सबसे ज़्यादा किस कौन से स्टेट के अंदर देखने को मिली है? मेघालय के अंदर। Meghalaya top the list with a monthly agriculture household income of rupees 29,348, followed by the Punjab. दूसरे नंबर पे पंजाब है जहाँ पे एग्रीकल्चर हाउस होल्ड की इनकम है 26,000 और हरियाणा के अंदर 22,000 है थर्ड नंबर पे। ये seventy seven round of the survey किसके द्वारा किया गया? नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस एनएसओ के द्वारा। ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर में? Ministry of statistics and programme implementation के अंडर में है। और ये कब से किया जाता है? 2019 से लेके दो हज़ार जनवरी 2019 से दिसंबर 2019 का डेटा है। ये 2019 के अंदर एग्रीकल्चर हाउस होल्ड की क्या इनकम रही उसका डेटा है, बराबर ना। With reference to the agriculture year जुलाई 2018 से लेकर जून, जून 2019 के अंदर, अ, जो एग्रीकल्चर ईयर है उसके अंदर फार्मर्स ने कितना इनकम किया उसके माध्यम से उस डेटा को, उस रेफरेंस को लेके जनवरी से दिसंबर के अंदर average monthly income, अ, एग्रीकल्चर हाउस होल्ड की कितनी रही उसका डेटा है, राइट। यहाँ पे इस टेबल के अंदर मैंने दिखाया है कि किस तरीके से, अ, टॉप 10 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज के अंदर, अ, कौन कितनी कितनी एग्रीकल्चर, अ, हाउस होल्ड इनकम रही है मंथली उसके बारे में। तो सबसे ज़्यादा कहाँ पे रही है? मेघालय के अंदर 29,348 के आसपास, पंजाब के अंदर 26,000, हरियाणा के अंदर 22,000, बराबर ना। अरुणाचल प्रदेश के अंदर 19,000, बराबर। आप गुजरात की देख सकते हो कितनी है, 12,000, बराबर ना। ओके, तो ये टॉप 10 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज के जहाँ पे एग्रीकल्चर हाउस होल्ड की इनकम, अ, अ, ज़्यादा है, बराबर ना। तो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे कि ये जो एनुअल सर्वे है, सिचुएशन असेसमेंट सर्वे, कौन लॉन्च करता है? एनएसओ लॉन्च करता है। एनएसओ कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर है? Ministry of statistics and programme implementation के अंडर में है। और ये जो डेटा था 2019 का डेटा था, जो क्रॉप ईयर जुलाई 2018 से लेकर जून 2019 का डेटा, उसके उस क्रॉप ईयर के अंदर, अ, एग्रीकल्चर हाउस होल्डर ने कितनी इनकम की, ये जनवरी से दिसंबर तक 2019 तक ये उसका डेटा है, बराबर ना। और किसके द्वारा टॉप किया गया है? मेघालय के द्वारा। इंपॉर्टेंट सर्वे है, बराबर ना। हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि Nigeria and Rwanda become the first African nations to sign the Artemis Accords during the first ever US Africa Space Forum, which was held on the 13 December on the sideline of the US Africa Leaders Summit in the Washington DC, US. देखो फ्रेंड्स कि अभी recently US Africa leaders summit हुई थी और उसके ही साइडलाइन के अंदर यूएस अफ्रीका स्पेस फोरम, अ, पहली बार, अ, साइन हुआ है। और इस स्पेस फोरम के अंदर डिसाइड हुआ है कि जो अर्टेमिस अकॉर्ड है उसके अंदर अफ्रीकन नेशंस ज्वाइन हो गए। कौन कौन से? नाइजीरिया और रवांडा। इस न्यूज़ के बारे में डिटेल में देखते हैं। अगर मैं अर्टेमिस अकॉर्ड के बारे में बात करूँ, अकॉर्ड मतलब एग्रीमेंट, तो Artemis Accords are the broad non binding framework that was launch jointly by the NASA and the US State Department along with the eight other nations in 2020 with an aim of advancing the bilateral and multilateral space cooperation between the signatories. तो कंट्रीज के बीच में स्पेस कोऑपरेशन बढ़ाने के लिए यह अर्टेमिस अकॉर्ड साइन किया गया था। किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? नासा के द्वारा और यूएस के स्टेट डिपार्टमेंट के द्वारा, और उसके अलावा एट नेशंस के द्वारा ये अकॉर्ड 2020 के अंदर साइन किया गया था। With the signing of the Nigeria and Rwanda, there are now total 23 signatories to the accord. इस एग्रीमेंट को अभी साइन करने वाले कितने लोग हो गए? 23. The accords take the inspiration for, uh, their name from the NASA's Artemis program, which aims to establish a sustainable human presence on and around the moon by the end of the 2020. NASA का एक मिशन था अर्टेमिस प्रोग्राम, उसी के, अ, नाम के ऊपर से ये अर्टेमिस अकॉर्ड नाम रखा गया है। और अर्टेमिस प्रोग्राम का नासा का जो मिशन था उसके अंदर 2020 तक ह्यूमन प्रेजेंस, अ, मून के आसपास और मून के अंदर ह्यूमन प्रेजेंस को एस्टेब्लिश करना, सस्टेनेबल ह्यूमन प्रेजेंस को एस्टेब्लिश करना उसका मिशन था, राइट। ये जो अकॉर्ड को, अ, साइन करते हैं, बराबर ना, वो क्या कमिट करते हैं? To the principle to guide their civil space activities including the public release of the scientific data, responsible debris, uh, mitigation, uh, registration of the space objects and also the establishment and implementation of the interoperability standards, बराबर ना। तो अगर कोई ये अकॉर्ड को साइन करेगा उसको अपने साइंटिफिक डेटा को पब्लिश करना पड़ेगा, अ, इन कंट्रीज के बीच में, अपने डे-, स्पेस डेब्रिस को मिटिगेट करना पड़ेगा, बराबर। फिर उसके अलावा स्पेस ऑब्जेक्ट को रजिस्टर करना पड़ेगा, बराबर ना। तो ये सब, अ, एग्रीमेंट किया जाता है, बराबर ना। ओके, तो यहाँ पे मैंने लिस्ट प्रोवाइड किया है कि अभी तक इस अकॉर्ड को किसके किसके द्वारा साइन किया गया है, बराबर ना। तो अर्टेमिस अकॉर्ड को, बराबर, यहाँ पे आप देख सकते हो कि इंडिया इसका मेंबर नहीं है, बराबर। अर्टेमिस अकॉर्ड को इंडिया के द्वारा साइन नहीं किया गया है, बराबर। तो अभी रिसेंटली पहली दो अफ्रीकन कंट्रीज नाइजीरिया और रवांडा ने ये अकॉर्ड को साइन किया है, बराबर ना। उसके अलावा टोटल 23 सिग्नेटरीज ने इस अकॉर्ड को साइन किया है, अर्टेमिस अकॉर्ड, बराबर। ओके, चलो, चलो। हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स कि अभी रिसेंटली 2022 के अंदर सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स लॉन्च किया गया, बराबर, 2022 का एडिशन। और इस इंडेक्स के अंदर किसके द्वारा टॉप किया गया, इंडिया का परफॉर्मेंस कैसा रहा, उसके बारे में बात करते हैं। The Institute for the Competitiveness release the annual 2022 Social Progress Index which was published by the Social Progress Imperative, right. ये रिपोर्ट किसके द्वारा बनाया गया है, ये सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स, बराबर ना। तो इंस्टीट्यूट फॉर द कॉम्पिटिटिवनेस के द्वारा ये रिपोर्ट को बनाया गया है, बराबर ना। और इस इंडेक्स के अंदर इंडिया का रैंक कौन सा आया है? 110। इसका स्कोर कितना रहा है इंडिया का? सिक्सटीन, सिक्सटी पॉइंट नाइनटीन, बराबर ना। और टायर 4 कंट्रीज़ के अंदर इंडिया का रैंक आया है। ओके, तो ये टायर 4 कंट्री क्या है, ये स्कोर कैसे जनरेट किया गया, वो हम धीरे धीरे इस न्यूज़ को समझते हैं। इस इंडेक्स को टॉप किसके द्वारा किया गया? नॉर्वे के द्वारा। नॉर्वे का स्कोर क्या रहा? 90.74, और वो टायर 1 कंट्रीज़ के अंदर, अ, इसने टॉप किया है, बराबर ना। टायर 1 कंट्री मतलब हाई इनकम कंट्री, बराबर ना। Okay, among the tier 2 countries, Spain top with the score of the 85.35 and global rank of the 21st, बराबर। स्पेन का रैंक कौन सा आया? 21st। और among tier 3 countries, Russia top with the score of the 71.99 and global rank of the 59th, बराबर ना। ओके, अगर मैं इस इंडेक्स के बारे में बात करूँ तो social progress imperative has produce an annual global, uh, social progress index since 2013। ये जो संस्था है सोशल प्रोग्रेस इंपेरेटिव, ये 2013 से ये इंडेक्स को लॉन्च करती है। It help us understand how the people across the world are living, who is being the left behind and how to accelerate the progress, बराबर ना। तो इस इंडेक्स के माध्यम से पता चलता है कि पीपल कितने आगे बढ़ रहे हैं, बराबर ना, कैसे वो जी रहे हैं, कैसे वो, अ, सबसे पीछे हो रहे हैं और कैसे वो प्रोग्रेस को एक्सेलरेट कर रहे हैं। It is the only measurement tool to focus exclusively, comprehensively and systematically on the non-economic dimensions of the social performance across the globe with a transparent and actionable data. देखो, इकोनॉमिक डायमेंशन से हम मेजर कर सकते हैं, लेकिन नॉन इकोनॉमिक डायमेंशन से कितना प्रोग्रेशन हो कोई पर्सन का, कोई कंट्री का, कोई स्टेट का, तो ये उसका एक, अ, ट्रांसपेरेंट डेटा प्रोवाइड करता है ये रिपोर्ट, बराबर ना। ओके, ये टेबल के अंदर table showing the global toppers in 2022 social progress index, बराबर ना। तो यहाँ पे टोटल चार, टोटल 6 टायर के अंदर यहाँ पे कंट्रीज को डिवाइड किया गया है, बराबर ना, राइट। अब ये टायर्स के अंदर कंट्रीज को किस तरीके से डिवाइड किया गया उसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पे टोटल 6 टायर के अंदर कंट्री को डिवाइड किया गया है उनकी इनकम के अनुसार, पर कैपिटा इनकम के अनुसार, बराबर ना। तो टायर 1 के अंदर कौन टॉप आया? नॉर्वे। टायर 2 के अंदर स्पेन टॉप में आया। टायर 3 के अंदर रशिया 59 कैटेगरी, 59 नंबर पे ओवरऑल। टायर 5 के अंदर, सॉरी, टायर 4 के अंदर घाना 98, अ, रैंक ओवरऑल। टायर 5 के अंदर कोट दी आइवरी 127, बराबर ना। और टायर 6 के अंदर, अ, 159 के ऊपर नाइजर, बराबर ना। और इंडिया टायर 4 सिटीज़ के अंदर है, टायर 4 कंट्रीज़ के अंदर है, और कौन सा रैंक है इंडिया का? 110वां, बराबर ना। तो आपको ये ध्यान में रखना है, राइट। सबसे टॉप बॉटम में कौन है? साउथ सूडान है, बराबर ना, सबसे बॉटम में। और सबसे टॉप पे कौन है? नॉर्वे, बराबर। टोटल 6 टायर के अंदर कंट्रीज को डिवाइड किया गया उसके इनकम के अकॉर्डिंग, बराबर ना, राइट।
अगर मैं इंडिया की बात करूँ सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स की, तो the social progress index for the states and districts made by the Institute for the Competitiveness and Social Progress Imperative was submitted to the Economic Advisory Council Prime Minister, बराबर ना। तो इंडिया के स्टेट्स और डिस्ट्रिक्ट की सोशल प्रोग्रेस इंडेक्स के रिपोर्ट किसको सबमिट की गई इस संस्था के द्वारा? Economic advisory council prime minister को ये, अ, अ, रिपोर्ट सबमिट किया गया, राइट। और इस रिपोर्ट के अनुसार it is a tool to measuring the country social progress at the national and sub national levels. उसने इवोल्यूट किया, इस रिपोर्ट के अंदर इवोल्यूट किया गया 36 स्टेट्स और यूनिट टेरिटरीज और 760 डिस्ट्रिक्ट को। The framework comprise of the 89 indicators at the state level and 49 in the district level, बराबर ना। इस इंडिकेटर्स को यूज करके ये रिपोर्ट तैयार किया गया है स्टेट और डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर, बराबर ना, right. The index assess the states and district based on the 12 components across the three dimensions of the social progress, बराबर ना। तो यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट और स्टेट अपने आप को ये रिपोर्ट, अ, डिस्ट्रिक्ट और स्टेट को कितने 12 कंपोनेंट्स के अंदर, अ, मेजर करती है, बराबर ना, और ऑफ द सोशल प्रोग्रेस, बराबर ना। ओके, ओके। अगर मैं ये, अ, सोशल प्रोग्रेसिव इंडेक्स की बात करूँ स्टेट्स और डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर, बराबर ना, तो टोटल 36 स्टेट्स और 760 डिस्ट्रिक्ट को यहाँ पे सर्वे किया गया इस संस्था के द्वारा। टोटल 89 इंडिकेटर्स का यूज़ किया गया है स्टेट्स के लिए और डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर 49 इंडिकेटर्स का यूज़ किया गया है इस रिपोर्ट को तैयार करने के लिए 12 डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट्स के ऊपर, बराबर ना। और कौन कौन से बेसिक, तो basic human needs, foundations of the wellbeing, opportunity, बराबर ना। तो ये ऐसे टोटल 12 कंपोनेंट्स का यूज़ करके 89 इंडिकेटर्स का यूज़ किया गया है स्टेट लेवल के रिपोर्ट को तैयार करने के लिए और 49 इंडिकेटर्स का यूज़ किया गया है डिस्ट्रिक्ट लेवल के रिपोर्ट को तैयार करने के लिए, बराबर ना, राइट। और अगर मैं स्टेट कैटेगरी की बात करूँ तो tier 1 very high social progress कहाँ पे हुआ है? पुडुचेरी, सेकंड नंबर पे लक्षद्वीप, थर्ड नंबर पे गोवा, बराबर। टायर 2 के अंदर high social progress Jammu and Kashmir, Punjab, Dadra Nagar Haveli और टायर 3 के अंदर उत्तराखंड, कर्नाटका और अरुणाचल प्रदेश, बराबर। टायर 4 के अंदर, अ, lower middle social progress Haryana, Gujarat और Andhra Pradesh. Tier 5 low social middle, uh, social progress, बराबर, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा, मध्य प्रदेश और very low social progress Assam, Bihar और झारखंड। ओके, तो यहाँ पे रैंकिंग अगर बात करूँ इंडिया, इंडिया के स्टेट्स और डिस्ट्रिक्ट की, बराबर ना, तो Based on the S P I scores the state and districts have been ranked under the six tiers of the social progress which are showing in the following table. तो यहाँ पे जो टायर्स का डिवीजन किया गया ना, वो सबसे हाईएस्ट सोशल प्रोग्रेस कहाँ पे हुआ है और सबसे कम सोशल प्रोग्रेस कहाँ पे हुआ है उसके ध्यान, उसको ध्यान में रख के जहाँ पे सबसे हाईएस्ट सोशल प्रोग्रेस हुआ है उसको टायर वन में रखा है, वेरी हाई। वेरी हाई कहाँ पे हुआ है? पुडुचेरी। फिर high tier two, upper middle tier three, lower middle tier four, low tier five और वेरी लो टायर सिक्स, बराबर ना। सबसे कम सोशल प्रोग्रेस कहाँ पे हुआ है? झारखंड। सबसे ज़्यादा कहाँ पे हुआ है? पुडुचेरी। अगर हम स्टेट और यूनियन टेरिटरी की बात करें तो, बराबर ना। तो आई थिंक आपको इस न्यूज़ के अंदर अच्छे से समझ में आया होगा फ्रेंड्स, बराबर ना। तो अगर मैं thank you friends, I think आज के सभी न्यूज़ के अंदर आपको अच्छे से समझ में आया होगा। बाय।